हेलो माँ के लाडलो और पापा की परियों, मैं हूं आमिर, ये है CineMaKi. monica oh my darling जो कि वसन बाला की दूसरी film है, इन्होंने हमें मर्द को दर्द नहीं होता भी दी थी इससे पहले, और अब ये इसके राइटर हैं योगेश चंदेकर जो अंधाधुन के को राइटर रह चुके हैं। ये एक neo noir crime comedy thriller है जो कि एक Japanese novel heart of Brutus की एडेप्टेशन है। film में हमें राजकुमार राव, हुमा कुरैशी और राधिका आप्टे लीड रोल में दिख जाते हैं। वहीं एक तगड़ी सपोर्टिंग कास्ट हमें देखने को मिलती है। सिकंदर खेर, भगवती पेरुमल, सुकंद गोयल और भी कई अच्छे एक्टर्स हमें देखने को मिल जाते हैं। इसमें वसन बाला की पहली film के लीड्स राधिका मदन और अभिमन्यु दसानी हमें बहुत ही हम्बल केमियो करते दिख जाते हैं। film का song, music, story line, in fact the whole movies bollywood के 60 और 70s के फिल्मों को एक ब्यूटीफुल होमाज है। film की कहानी surrounds around the titular character Monica, जिसके लफड़ों के चलते film के सारे मर्द लफड़ों में। जयंत यूनिकॉर्न नाम के एक कंपनी में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में शामिल हो गया है, लेकिन ये खुशी लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती क्योंकि मोनिका से उसका अफेयर है और वो अब एक बिन चाहा बाप बनने वाला है, विच ही कैनॉट अफोर्ड क्योंकि he is in relationship with the company के मालिक की बेटी। ये तो बस शुरुआत है और इसके आगे कुछ भी बोलना पाप है। ये बेसिकली एक मल्टीपल मर्डर मिस्ट्री है जो कि काफी एंटरटेनिंग और एक फ्रेश फील देती है, लेकिन हर film में कुछ अच्छाई होती है और कुछ बुराई होती है। सो गुड्स की बात करें तो movie का पेस परफेक्ट है। दो आवर दस मिनट के साथ इस film का लेंथ ऑलमोस्ट परफेक्ट है for the genre and the story line. काफी फास्ट पेस्ड और क्रिएटिव एडिटिंग हमें देखने को मिलती है, जिसकी वजह से ज्यादा बकचोदी हमें नजर नहीं आती। सेकंड, ब्यूटीफुल विजुअली। इस film की सिनेमेटोग्राफी जो है वो काफी स्ट्राइकिंग है। The static shot beautifully portrays the emotion the creator wants us to feel. Close up shots भी काफी मीनिंगफुल और वेल थॉट आउट लगते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जयंत को जब एक शॉकिंग डिस्कवरी होती है तो उसके हाथ के रोंगटे खड़े हो जाते हैं जो हमें क्लोजअप में दिखाई देता है, which is real by the way. Mixed with the beautiful colour grading जो इस film को इसके जॉनर के हिसाब से एक परफेक्ट फील देती है। Third, the songs and the music जो ऑल टाइम हमें सेवेंटीज की याद दिलाती है। इनफैक्ट जब हमारी इंस्पेक्टर जो नजर आती है, जिनका रोल राधिका आप्टे प्ले कर रही है, उनके टाइम में एक स्पेशल बैकग्राउंड स्कोर चलता है, वो उस कैरेक्टर के हिसाब से बहुत ही सॉलिड है। With which comes the performance. सभी एक्टर्स अपने काम बहुत ही तगड़े तरीके से करते दिख जाते हैं। राधिका आप्टे एक पुलिस वाली के रोल में काफी सॉलिड लगती हैं, she is lob, लेकिन कुछ ऐसा दिखता नहीं है जो हमने देखा नहीं है। वही एक not give a fuck attitude वाला इंस्पेक्टर जो कि गिव्स फक, मतलब वो उसका दिमाग काम करते रहता है बट he plays casual. तो वो वाली चीज हमने बहुत बारी देख ली है, तो वो काफी रिपीटेटिव लगता है। ऐसा नहीं कि ये अच्छे से नहीं करती, बट वो कैरेक्टर डिजाइन जो है वो काफी रिपीटेटिव लगता है। राजकुमार राव एक सॉलिड परफॉर्मेंस देते हुए दिख जाता है और हमें पता चलता है कि राजकुमार राव क्यों है राजकुमार राव। लेकिन जो परफॉर्मेंस मेरे साथ रह गई film के बाद भी और जिसने मेरे ख्याल से इस film को और भी स्पेशल बनाया, वो थे Sukand Goyal, who is gem of an actor. मतलब अगर उनको सही मौका दिया जाए जो मिल रहा है धीरे धीरे, तो वो फाड़ सकते हैं। उनके परफॉर्मेंस को देखकर मुझे काफी ज्यादा नवाज भाई की याद आती है। वो छोटे छोटे माइक्रो एक्सप्रेशंस हैं और जो वो करते हैं बैकग्राउंड में होते हुए भी, it gives you that vibe of what a solid actor he is. Now finally talking about the bad, जो मुझे बस एक चीज लगी and that is the screenplay. Now listen to me, not bad at all, कहीं से भी वो बुरी नहीं है या मैं कुछ बैशिंग वैशिंग नहीं करने वाला, ठीक है। ये मुझे लग रहा है मेरे हिसाब से, हो सकता है मैं गलत हूँ, मैं ये नहीं कहने वाला कि ऐसे करना चाहिए था वैसे करना चाहिए था। उन्होंने एग्जैक्टली ऐसे ही बनाया है जैसा वो चाहते थे। मुझे ऐसा लगा कि जिस तरह से इस film का स्क्रीन प्ले लिखा गया है वो क्लाइमैक्स को काफी ऑब्वियस बना देती है। साथ ही साथ ये film फर्स्ट एक्ट से ही प्रेडिक्टेबल लगने लगती है आपको। Most of the time it's almost known to them कि हाँ क्या होने वाला है आगे, लेकिन क्या एग्जैक्ट एक्ट्स होते हैं वो तो ऑब्वियसली कोई नहीं जान सकता, बट कैसे होने वाला है वो हमें अंदाजा हो जाता है। Maybe Vasan Bala meant it to be that way, लेकिन उस चीज का इस film के एक्सपीरियंस से कोई भी लेना देना नहीं है। film देखने में आपको उतना ही ज्यादा मजा आएगा, क्योंकि at the end of the day they never said that they were making a murder mystery. उन्होंने साफ कहा कि भैया हमें क्राइम कॉमेडी बना रहे हैं, जो ये film ट्रूथफुली है। हाँ तो भैया इस film को देखकर ज्ञान यही मिलता है कि अ रॉन्ग संभोग can put you in a hole जो आपकी उम्मीद से कई ज्यादा गहरी हो सकती है। This was the video guys, hope you like the review and let me know your thoughts about this film in the comment and also about the video. मैं मिलता हूं आपसे अगले Video में, तब तक के लिए टाटा।